Students, this is chapter of fourth standard EVS, first chapter of EVS, internal organs of body. Human body is the best gift of God to man. Human body, जो है, वो प्रमात्मा दोबरा आदमी को दिया हुआ सबसे अच्छा gift है. It is like a machine. ये machine की तरह होती है? Body जो है, it is made up of many parts, काफी parts की बनी होती है. All the parts of our body are called organs. ये जो parts हैं, उनको organs बोलते हैं, जिसे legs हैं, arms हैं, ये सभी organs हैं. Our body has some external and some internal organs. कुछ तो body में जो organs हैं, वो external होते हैं, जो बार से दिखाई देते हैं, external. और कुछ जो हैं, वो internal होते हैं, जो अंदर होते हैं, body के, जो दिखाई नहीं देते हैं. अब external organs कौन से हैं, eyes, ears, nose, hand, legs, etc. आर अवर external organs, ये external organs हैं. We can see our external organs, external organs को हम देख सकते हैं, ठेक हैं? ब्रेन, heart, stomach, liver, kidneys, आर अवर internal organs. ये वले जो हैं, ये internal organs हैं. We cannot see our internal organs. हम internal organs को नहीं देख सकते हैं. external को तो देख सकते हैं, जिसे eyes हैं, ears हैं, nose हैं, hands हैं, legs हैं. इनको हम देख सकते हैं, लेकिन internal organs जो हैं, brain, heart, वगेड़ा, इनको हम नहीं देख सकते हैं, ठेक हैं? Because these are located inside our body. क्योंकि ये body के अंदर होते हैं. Let us study about the organs and the system in which they work. अब इस चेप्टर में हमने पढ़ने हैं, कि जो different internal organs हैं, और वो कैसी काम करते हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगें. देखो, अब मेरी बात सुनें, एक मेंट. कि सबसे पहले हैं, कि जो हमारी internal organs हम यहाँ पे आपको brain के बारे में बताने लगे हैं, ये brain है. banking के थी पार्ट सें, ये वोला जो पार्ट है, इसको सहरी ब्रम बोलते हैं, ये वऎला जो नीचे, ये वला हिस्सा है, इसको सहरी बेलम, और ये वला जो हिस्सा है, इसको मडूला अबलंग्चा बोलते हैं ये brain stem भी बोलते हैं मडूला अबलंग्चा और brain को बहर ये bone protect करके रखती है सारी bone है skull की, खुपड़ी की इसको cranium बोलते हैं तो ये brain के main parts हैं cerebrum, cerebrum और मडूला अबलंग्चा हर part का अपना काम है cerebrum का काम अलग है cerebrum का अलग है मडूला अबलंग्चा का अलग है और बाहर cranium है उसका काम मैंने आपको बता दिया ये brain को protect करती है injury से और brain जो है वो मारी body का master organ है मतलब ये सारी activities जो है वो brain control करके रखता है लग ये पता जो अलग-लग organs जो है जैसा order brain देता है ठीक है perform करनी के लिए वैसे उनको perform करना होता है और brain जो है उसका size weight जो है sorry वो लग-बग 1.4 kg होता है brain का weight 1.4 kg 1.4 kg का मतलब के लग-बग 1400 gram 1 kilo 400 gram ठीक है ये brain का weight होता है तो ये आपनी याद रखना है पर बग 2.4 kg